Hello everyone, welcome to our YouTube channel ITI Education. तो गाइज़ मैंने दो दिन पहले ये न्यूज़ पब्लिश किया था जिसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि केंद्र सरकार ने बहुत बड़ा डिसीजन लिया है, इनको अब कंपनी में बदल दिया जाएगा। टोटल सात कंपनियों में इनको बदला जाएगा। अब ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड का कोई अस्तित्व नहीं रहेगा, ठीक है। तो बहुत सारे कैंडिडेट कमेंट किए कि क्या सर इसका आने वाले समय में इन फ्यूचर वैकेंसी आएगा या नहीं आएगा। आप सभी को पता होगा लास्ट टाइम 2017 में semi skilled group C post आया था आईटीआई स्टूडेंट के लिए, जो हम लोग मेनली रूप से टेक्नीशियन वगैरह भी बोलते हैं। तो अभी प्रेजेंट टाइम में 2017 के बाद आया नहीं है। मैंने इसके ऊपर आरटीआई भी डाल के रखा हूँ, अभी तक उसका जवाब नहीं आया है। आएगा तो मैं वो वीडियो बना दूँगा, लेकिन इस वीडियो में मैं आप लोगों को कंप्लीट एनालिसिस करके बताऊंगा कि इन फ्यूचर वैकेंसी आएगा नहीं आएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट है और गाइज मैं आप लोगों को प्रूफ भी दूंगा, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। चैनल पर न्यू आए होंगे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थोड़ा सा मैं गाइज यहाँ पे थोड़ा पढ़ देता हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करके तो देखिए ये न्यूज़ आर्टिकल है, शायद प्रभात खबर का है। तो देखिए यहाँ पे 200 साल पुराना जो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड था, इनको टोटल सात कंपनी में बदल दिया गया है और टोटल यहाँ पे 41 कारखाना आता है, यानी कि ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड है। और यहाँ पे लगभग सत्तर हज़ार स्टाफ वर्क कर रहे हैं, ठीक है। तो गाइस मैं आप लोग को एक उदाहरण देता हूँ, चलिए मैं आप लोग को ले चलता हूँ वो पीडीएफ पे। तो गाइस यही है एक पीडीएफ मैं आप लोग को प्रूफ के तौर पे दिखाना चाहता हूँ। तो गाइस 2012 से पहले बिहार में जो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट होता है उसको हम लोग बोलते थे बी एस ई बी, यानी कि बिहार स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड, ठीक है। और बहुत सारे राज्यों में 2012 में जो इलेक्ट्रिसिटी कंपनियां थी, मतलब बोर्ड जो थी, बोर्ड पहले बोलते थे हम लोग, उसको कंपनी में बदल दिया गया, ठीक है। तो 2012 तक बिहार में जो नाम बोलता था बी एस ई बी, यानी बिहार स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड। तो नवंबर 2012 में ये विकीपीडिया का आ, मैंने पीडीएफ डाउनलोड किया हूँ, ठीक है, विकीपीडिया पे अवेलेबल है। तो देखिए एक नवंबर 2012 को सेम यही चीज़ प्रोसेस हुआ था, बी एस ई बी को टोटल पाँच कंपनियां में बांट दिया गया था। देखिए यहाँ पे बी एस ई बी लिखा हुआ है, बिहार स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड होता है इसका फुल नेम। टोटल पाँच कंपनियां में बांट दिया गया था, जिसमें आप लोग का था Bihar state power generation company limited, दूसरा था आपका ट्रांसमिशन कंपनी लिमिटेड, फिर उसके बाद एक था north Bihar power distribution company limited, फिर था south Bihar power distribution company limited और एक था Bihar state power holding company limited, यानी कि टोटल पांच कंपनी लिमिटेड बना दिया गया था, ठीक है। तो 2012 के बाद गाइस इसमें दो टाइम पे बहाली आ चुका है। आ, 2012 के बाद आ, जो परमानेंट रिक्रूटमेंट आया था, एक आपका असिस्टेंट ऑपरेटर का आया था 2016 में, उसके बाद 2018 में आया था, ठीक है। आ, तो कोई घबराने वाली बात नहीं है, ठीक है। ऑलरेडी जो डिपार्टमेंट होता है वहाँ पे मेन पावर की आवश्यकता होती है। आ, तो अभी 2016 2018 में इसमें वैकेंसी आया था, तो वो परमानेंट पोस्ट था। और उसमें देखिए कंपनी बदल जाने के बाद वहाँ पे जो सत्तर हज़ार स्टाफ है, उनको सेम प्रोसेस है जो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत एम्प्लॉय आता है, अभी भी वही रहेगा। एम्प्लॉय में कोई चेंजेस नहीं है, जो एम्प्लॉय का फैसिलिटीज़ मिलता रहेगा वही सारा चीज़ मिलेगा, ठीक है। तो आप लोग को घबराने वाली बात कोई नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इन फ्यूचर आप लोग का ज़रूर वैकेंसी आएगा, ठीक है। अब ये कब तक आएगा ये अभी कोई एनालिसिस नहीं है, अभी प्रोसेस है, इन सभी डिपार्टमेंट को साथ कंपनियों में बदला जाएगा तो ये अभी समय लेगा, ठीक है। तो आप लोग तैयारी करते रहिए, जैसे ही आरटीआई का रिप्लाई आता है तो मैं आप लोग के लिए वीडियो बना दूंगा। तो बहुत सारे कैंडिडेट का डाउट यहाँ पे क्लियर हो गया हो गया, और आप लोग का कोई और डाउट बच्चा रह गया होगा तो आप लोग कमेंट कीजिएगा, मैं वहाँ पे उत्तर देने की कोशिश करूँगा। धन्यवाद।